महामारी के इस दौर में कोरोना के खिलाफ जागरूकता अभियान में भी भारतीय Media ने जनता की अभूतपूर्व सेवा की है। सरकार के कार्यों की विवेचना, सरकार की योजनाओं में जमीनी स्तर पर जो कमियां हैं उसे बताना, उसकी आलोचना करना, ये भी हमारा Media बखूबी करता रहा है। हाँ, कई बार ऐसे मौके भी आते हैं जब Media की आलोचना भी होती है। सोशल Media के दौर में तो ये और भी ज्यादा स्वाभाविक हो गया है। लेकिन आलोचना से सीखना भी हम सबके लिए उतना ही स्वाभाविक है और आवश्यक भी है। और इसलिए ही आज हमारा लोकतंत्र इतना सशक्त हुआ है, मजबूत हुआ है। साथियों, जिस तरह आज हम अपनी विरासत, अपने विज्ञान, अपनी संस्कृति, अपने सामर्थ्य को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, उसे स्वीकार कर रहे हैं, हमें अपने इस आत्मविश्वास को आगे बढ़ाना है। आज जब हम आत्मनिर्भर भारत की बात कर रहे हैं, आज जब लोकल के लिए वोकल होने की बात कर रहे हैं, मुझे खुशी है कि हमारा Media इस संकल्प को एक बड़े अभियान की शक्ल दे रहा है। साथियों, हमें अपने इस विजन को और व्यापक करने की जरूरत है। भारत के लोकल प्रोडक्ट्स तो ग्लोबल हो ही रहे हैं, लेकिन भारत की आवाज भी अब ज्यादा ग्लोबल हो रही है। दुनिया भारत को अब और ज्यादा ध्यान से सुनती है। आज लगभग हर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भारत की बहुत मजबूत उपस्थिति है। ऐसे में भारतीय Media को भी ग्लोबल होने की जरूरत है। हमारे अखबारों की, मैगजीन्स की ग्लोबल रेपुटेशन बने। डिजिटल युग में डिजिटली हम पूरी दुनिया में पहुंचे। दुनिया में तो अलग अलग literary awards दिए जाते हैं, भारत की संस्थाएं भी वैसी ही अवार्ड दें। ये भी आज समय की मांग है, ये भी देश के लिए जरूरी है। मुझे जानकारी है श्री कर्पूर चंद्र कुलिश जी की स्मृति में पत्रिका समूह ने अंतर्राष्ट्रीय पत्रिका पुरस्कार की शुरुआत की है। मैं इसके लिए समूह को बधाई देता हूं। मुझे विश्वास है कि आपके ये प्रयास भारत को वैश्विक Media मंच पर एक नई पहचान दिलाएंगे।